Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Punjab में कैप्टन अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच अनबन खत्म होने के बाद अब जल्द ही राजस्थान कांग्रेस में भी विवाद सुलझाने की तैयारी है, जहां महीनों से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच महीनों से टकराव चला आ रहा है। असल में गहलोत कैबिनेट में 9 पद खाली है और पिछले कुछ महीनों से पायलट उनमें से कुछ पद अपने समर्थकों के लिए मांग रहे हैं, लेकिन सीएम गहलोत बार बार कैबिनेट विस्तार टाल दे रहे हैं। लेकिन अब माना जा रहा है कि Punjab के बाद जल्द ही राजस्थान का विवाद भी सुलझ सकता है। इसकी एक वजह यह भी है क्योंकि दोनों के बीच कई महीनों से विवाद चल रहा है और अब कांग्रेस आलाकमान को लगता है कि दोनों की लड़ाई से कांग्रेस को नुकसान पहुंचा है, इसलिए अब जल्द ही इसका समाधान भी ढूंढना जरूरी है। पायलट समर्थकों की होगी एंट्री। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जल्द ही अशोक गहलोत कैबिनेट में फेरबदल कर सकते हैं और इस बार पायलट समर्थक विधायकों को भी इसमें जगह मिल सकती है। बताया जा रहा है कि अगस्त के पहले या दूसरे हफ्ते तक राजस्थान में बड़ा सियासी फेरबदल हो सकता है। सूत्रों ने बताया है कि गहलोत कैबिनेट में पायलट समर्थक को जगह मिलनी तय है। इनमें से 4 से 5 मंत्रियों को अहम प्रभार मिलने की बात सामने आ रही है। बताया यह भी जा रहा है कि केंद्र सरकार की तरह ही प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभु शर्मा को भी हटाया जा सकता है। वहीं सचिन पायलट को दिल्ली में बड़ा पद मिलने की बात भी कही जा रही है। 6 से 7 मंत्री चाहते हैं पायलट। पायलट बात करें तो अशोक गहलोत के मंत्रिमंडल में 9 पद खाली है और सूत्र बताते हैं कि सचिन पायलट इन 9 में से 6 से 7 मंत्री पद चाहते हैं। पायलट चाहते हैं कि उनके विधायकों की अनदेखी ना हो और उनको राजस्थान सरकार में एडजस्ट किया जाए। सचिन को कांग्रेस के राष्ट्रीय संगठन में कोई बड़ा पद मिल सकता है, इनको महासचिव भी बनाया जा सकता है। देखना दिलचस्प होगा कि जब मंत्रिमंडल का गठन होता है तो उसमें पायलट समर्थकों को कितनी सीटें दी जाती हैं, यानी कितने मंत्री बनाए जाते हैं और सचिन पायलट को कौन सी अहम जिम्मेदारी दी जाती है, ये देखना दिलचस्प होने वाला है। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की report.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.